Hello, welcome to my new video. तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ रिसर्च। तो हमने पहले ही वीडियो में पढ़ रखा है रिसर्च क्या होता है, इसके इम्पोर्टेंस क्या है एंड रिसर्च के फीचर्स क्या है। आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं रिसर्च के कितने टाइप्स होते हैं। तो चलिए, तो रिसर्च के मेन हम देखते हैं टाइप्स कितने हैं। तो पहला है बेसिक रिसर्च। हमने पहले ही देख रखा था रिसर्च हम क्यों करते हैं, ताकि हम नॉलेज को एक्सपांड कर सकें, मीन्स हमको मोर नॉलेज पता हो, ज़्यादा नॉलेज हमको मिले। तो basic research is also called as a pure और फंडामेंटल रिसर्च। अगर हम रिसर्च कर रहे हैं तो सबसे पहले हमको बेसिक रिसर्च करना होता है। इसके अकॉर्डिंग हमको क्या मिलता है, कुछ नॉलेज मिलता है और उसको हम कुछ थेरेटिकल रिकॉर्ड भी करते हैं। और ये क्या करता है, हमारे नॉलेज को एक्सपांड करने में हेल्प करता है कि अगर कोई और रिसर्च करना चाहता है तो उसके लिए वो रिसर्च का डेटा जो भी आपको रिसर्च के टाइम पे मिला है वो रहेगा। तो आपका फर्स्ट टाइप्स क्या हो गया, बेसिक रिसर्च। मीन्स आपको क्या रहेगा, प्योर एंड फंडामेंटल रिसर्च होता है, नॉलेज होता है। आपका सेकेंड टाइप है अप्लाइड रिसर्च। अब अप्लाइड रिसर्च मीन्स क्या होता है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स होना चाहिए। मतलब आप जाके खुद वहाँ पे जाके देख रहे हो, या आप खुद एक्सपीरियंस कर रहे हो एंड then आप नॉलेज एक्वायर कर रहे हो, तो कौन सा रिसर्च होगा, अप्लाइड रिसर्च होगा, ठीक है। और ये क्या करते हैं, अपने डे टू डे लाइफ में जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं उसको सॉल्व करने के लिए कौन सा रिसर्च का हम यूज़ करते हैं, अप्लाइड रिसर्च यूज़ करते हैं। और इससे हमको क्या मिलता है, इनोवेटिव आइडियाज़ और इनोवेटिव टेक्नोलॉजी हमें मिलता है। तो सेकेंड टाइप आपका हो गया applied research. Now move to move on third type, descriptive. Means हमको पता करना होगा कि वो होता है तो क्यों होता है, कौन करता है, कब होता है, कैसे होता है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चंस पूछने हैं। मीन्स आपको क्या करना है, डिस्क्राइब करना है रिसर्च के बारे में। आप जो भी रिसर्च कर रहे हो, आप कैसे कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, कब करोगे, और उससे जो आपको मिलेगा नॉलेज या जो भी आपको डेटा मिलेगा वो क्या हो जाएगा, रिसर्च कौन सा, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च। अब देखो आप यहाँ पे लिखा है, और ये क्या होता है, स्टैटिस्टिकल होता है, मतलब इसका कुछ फिक्स नहीं होता कि आपको यही मिलना है। Like population of universe being study, आप कितना स्टडी पर किया है, कितना कर रहा है, कितना करने वाला होगा, हमें मालूम नहीं है, तो हम किसी बेस पे करेंगे। तो अपना ये कौन सा रिसर्च होगा, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च होगा। और ये क्या होगा, एक लॉन्ग टर्म डिस्क्रिप्शन में होगा। फिर आपका नेक्स्ट टाइप है एनालिटिकल रिसर्च। अब आपके पास जितने भी डेटा है, ठीक है, आप उसको क्या करोगे, एनालाइज करोगे, और एनालाइज करने के बाद आपको जो भी मिलेगा, जो भी आप कंक्लूजन लोगे, इवेलुएट करोगे आप, तो आपको एक न्यू कंक्लूजन मिलेगा। और इस रिसर्च को आपको आप बोलोगे एनालिटिकल, मतलब आप एनालाइज कर रहे हो रिसर्च करने के लिए। तो आप अब ये डेटा कहाँ से मिलता है, तो आपके पास ये डेटा पहले से ही रहता है, रेडीमेड डेटा रहता है, देखो रेडली अवेलेबल डेटा है।
ठीक है, तो ये कौन सा रिसर्च है आपका? एनालिटिकल रिसर्च हो जाएगा। नेक्स्ट टाइप देखते हैं एम्पेरिकल रिसर्च। मीन्स आपको एक्सपेरिमेंट खुद आपको करके देखना चाहिए। आपने सपोज हमने पहले भी देख रखा है फीचर्स में कि आपके पास डेटा है, आप रिसर्च कर रहे हो, बट आपको लिख के दे दोगे ये हमें नहीं चाहिए। आप खुद रिपोर्ट लिख रहे हो, आपने रिसर्च किया है और उसके ऊपर आपको ये बताना है कि हाँ ये रिसर्च सही है, ये मैंने किया है तो ये प्रैक्टिकल लाइफ में एप्लीकेबल है और मैंने इसको प्रैक्टिकली करके देखा है। देखो यहाँ पे आप बोल रहे हैं the word empirical means information gained by experience. जब तक आप करोगे नहीं तब तक आपको एक्सपीरियंस कहाँ से मिलेगा? ऑब्जर्वेशंस और experiments. The central theme of scientific method to is that all evidence must be empirical, which means based on evidence. मतलब आपको खुद करके बताना होगा वो चीज़, देन आप वो रिकॉर्ड करोगे। तो ये रिसर्च कौन सा हो जाएगा? एम्पेरिकल रिसर्च हो जाएगा। अब आता है क्वालिटेटिव रिसर्च। अब इसमें आपको क्या करना है, आपको इन डेप्थ में आपको जो आपको समझना होगा, इन डेप्थ में रिसर्च करना होगा। मतलब इन डेप्थ में आपको अंडरस्टैंडिंग ऑफ ह्यूमन बिहेवियर करना होगा, फिर हमको पता करना होगा qualitative method investigate the why and how the decision making, not just what, where and when. हमको क्या ध्यान रखना होगा? How and why. क्या हमको बस इतना नहीं क्या कैसे कहाँ हुआ, हमको ये पता करना क्यों हुआ और कैसे हुआ, ये भी हमको पता करना होगा। तो ये कौन सा? Qualitative research. नेक्स्ट आपका क्वांटिटेटिव रिसर्च। क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव में क्या होता है, आपको एक्सपेन, मतलब नंबर्स के साथ एनालाइज करना होता है। सपोज आज इंडिया का पॉपुलेशन इतना है तो कल इंडिया का पॉपुलेशन कितना हो सकता है और ये अपने एम्प्लॉयमेंट में नंबर पे क्या इम्पैक्ट डालेगा, तो ये किसमें आएगा आपका? क्वांटिटेटिव रिसर्च में आएगा। ठीक है, क्या करता है? Explaining the phenomena of by collecting numerical data that are analyse using mathematically based on methods. Means आपको मैथमेटिक्स बेस्ड मेथड्स के बेस पे रहता है, आपको नंबर्स के अकॉर्डिंग करना होता है, तो कौन सा आपका हो जाएगा रिसर्च? क्वांटिटेटिव रिसर्च। तो ये अपने कुछ टाइप्स थे हमारे टाइप्स ऑफ रिसर्च। ठीक है, तो अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टेजेस इन रिसर्च प्रोसेस। अगर रिसर्च हमें करना है तो हमें क्या-क्या इस प्रोसेस को फॉलो करना होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को साथ शेयर करें। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।